Brought to you by Agilus Diagnostics.
Health test की बात आती है तो मैं भरोसा करता हूं India largest diagnostics company Agilus Diagnostics. खुद को टेस्ट करते रहो।
नमस्कार, astro Tak में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं प्रवीण मिश्र। यदि जीवन में धन की कमी लगातार बनी रहती है, गरीबी छाई रहती है, गरीबी में गुजर बसर कर रहे हैं, पैसे आते ही नहीं हैं, बहुत मेहनत करने के बाद थोड़ा सा पैसा मिलता है, बड़ी मुश्किल से घर का खर्च चल पाता है, इस तरह की समस्या है, गरीबी में जीवन जी रहे हैं, तो आपको जो आज ये उपाय बताने जा रहे हैं, ये उपाय करिए, गरीबी दूर होगी। बड़ी गंभीरता से ये उपाय करिएगा। देखिए, इस जगत के जो पालनहार हैं वो हैं भगवान विष्णु। हम लोगों की स्थिति बिल्कुल ऐसी है जैसे ट्रेन में हम लोग सवार हैं, हम सभी यात्री हैं, और ट्रेन में हम दौड़ रहे हैं और एक दूसरे को पीछे करने की कोशिश कर रहे हैं कि हम दौड़ के आगे निकल जाएंगे और आगे पहुंच जाएंगे, लेकिन ट्रेन तो अपनी स्पीड में चल रही है और जब स्टेशन में पहुंचेगी तो सब साथ में पहुंचेंगे, चाहे जितनी दौड़ लगा लें आगे कैसे पहुंचेंगे। तो इसी तरीके से इस जीवन में हमें कितना मिलेगा, कैसे मिलेगा, ये भगवान विष्णु की कृपा पर निर्भर है। जगत के पालनहार हैं। अगर भगवान विष्णु की कृपा हो जाए तो हम जितनी मेहनत करते हैं उसका हमें कई गुना फल प्राप्त होता है, और अगर कृपा ना रहे तो जितनी मेहनत कर लीजिए बहुत थोड़ा सा फल मिलता है और गुजर बसर करना मुश्किल हो जाता है। बहुत सारे आप लोग देखते हैं ना कि बड़ी गरीबी में गुजर बसर करते हैं लोग। तो यदि आपके पास धन की कमी रहती है, गरीबी में जीवन जी रहे हैं, तो ये उपाय जरूर करिए। क्या करना है आपको? बृहस्पतिवार के दिन व्रत रखिए। भगवान विष्णु का दिन होता है बृहस्पतिवार। जगत के पालनहार भगवान विष्णु का पूजन बृहस्पतिवार के दिन व्रत रख करके करें। सुबह सुबह उठें, स्नान कर लें और व्रत का संकल्प ले लें। पीले रंग का वस्त्र धारण कर लें, पीले रंग की शर्ट पहन लीजिए, टी शर्ट पहन लीजिए, कुर्ता पहन लीजिए, जो पहनना है आपको एक वस्त्र पीले रंग का जरूर पहने। मान लीजिए पीले रंग का वस्त्र नहीं है तो आप एक पीले रंग की रुमाल रख लीजिए। जाइए दुकान में एक पीले रंग का छोटा सा कपड़ा खरीदिए, छोटा सा रुमाल के बराबर, और उस कपड़े को रुमाल की आकृति दे करके अपने पास रख लीजिए।
और व्रत रखा, भगवान विष्णु का पूजन करें। कैसे पूजन करेंगे? आपके घर के आसपास जो मंदिर हो लक्ष्मी नारायण का, भगवान विष्णु का, वहां जाएं मंदिर में, अपने घर से बेसन की मिठाई बनाकर ले जाइएगा। तुलसी दल, तुलसी का पौधा अपने घर में अवश्य लगा लीजिए, तुलसी दल लेके जाइए, बेसन की मिठाई थोड़ा सा घर में बना लें वो लेके जाएं, एक नारियल लेके जाएं और ऋतु फल जो जिस मौसम में फल मिलता है वो फल ले लीजिए, जाएं भगवान विष्णु के मंदिर में अर्पित करें, पंडित जी से निवेदन करके अर्पित करवा लें और वहां पर बैठ जाएं भगवान विष्णु के मंदिर में। थोड़ी देर बैठें, मंत्र जो आपको बताने जा रहे हैं इस मंत्र का तुलसी की माला से 21 माला जाप करें। मंत्र नोट कर लीजिए, ओम नमो भगवते वासुदेवाय। इस मंत्र का तुलसी की माला से 21 माला वहीं बैठकर जाप करें। फिर भगवान विष्णु की आरती कर लें। आरती करने के बाद प्रार्थना करें कि गरीबी दूर हो, धन की कमी दूर हो, खूब धन आए, भगवान विष्णु कृपा करें। फिर इसके बाद आप जो प्रसाद आपने भोग लगाया वो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को बांट दें। ये उपाय हर बृहस्पतिवार के दिन करना शुरू करें और जो आपको मंत्र बताया है उस मंत्र का प्रतिदिन अपने घर में बैठ करके, अगर ज़्यादा समय नहीं तो अपने घर में बैठ करके, या आप मंदिर में आ सकते हैं तो मंदिर में आकर बैठ करके आप उस मंत्र का 11 माला प्रतिदिन जाप करें। 21 माला आप बृहस्पतिवार के दिन जाप करें। ये उपाय करना शुरू करिए। 6 महीने के बाद आप कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा आपको कितना फायदा हुआ, लिख के बताइएगा। ये उपाय आप गंभीरता से करना शुरू करिए, भगवान विष्णु की कृपा आपको अवश्य मिलेगी और गरीबी दूर होगी। ऐसी परिस्थितियां बनेंगी भगवान विष्णु की कृपा से कि कहीं ना कहीं आपका काम बनने लगेगा, लोग आपको पसंद करने लगेंगे, आपको काम देने लगेंगे। आप नौकरी ढूंढ रहे थे तो नौकरी मिल जाएगी, आपका स्वभाव इतना अच्छा हो जाएगा कि लोग आपको पसंद करने लगेंगे। देखिए होता क्या है, जैसे नौकरी है, बिजनेस है, टैलेंट के साथ साथ स्वभाव से चलता है। टैलेंट तो ठीक है, आपने एमबीए कर लिया, आपको नौकरी मिल गई, बड़ी अच्छी नौकरी, लेकिन अगर आपका स्वभाव अच्छा नहीं है तो नौकरी ज़्यादा दिन तक नहीं चलेगी।
बहुत परेशानी आएगी। लेकिन अगर आपका स्वभाव अच्छा है और थोड़ी सी क्वालिफिकेशन कमज़ोर भी है तो आप आगे चल के उस एमबीए वाले को भी पीछे कर सकते हैं। इस बात की गारंटी है, हमने देखा है, आपने भी देखा होगा। स्वभाव अच्छा है, आप छोटी पोस्ट से शुरू करेंगे और अब बड़ी पोस्ट तक आगे बढ़ने में आपको कोई नहीं रोक सकता, क्योंकि अगर आपका स्वभाव अच्छा है तो लोग आपसे सहज होकर के अपनी बात रखेंगे और आप पर भरोसा करेंगे। तो किसी भी क्षेत्र में सफलता के लिए, चाहे आप नौकरी कर रहे हैं, आप बिजनेस कर रहे हैं, स्वभाव अच्छा होना चाहिए और वो स्वभाव भगवान की कृपा से अच्छा होता है। किसी यूनिवर्सिटी में स्वभाव की पढ़ाई नहीं होती कि आपका नेचर कैसा होगा, ऐसा नेचर बना लो, ये याद कर लो, ये रट लो, ये एग्जाम में लिख दो। नहीं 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 नहीं, कहीं ये चैप्टर पढ़ाया नहीं जाता। ये चैप्टर हमारे संस्कारों से हमारे अंदर आता है। संस्कार हमें परिवार से मिलते हैं, गुरुजनों से मिलते हैं, संगति से मिलते हैं। तो आप परिवार से आपको संस्कार मिलेगा, आपके दोस्तों मित्रों से संस्कार मिलेगा, आपकी अच्छी संगति से संस्कार मिलेगा, आपके गुरुजनों के आशीर्वाद से संस्कार मिलेगा और सबसे बड़ा संस्कार मिलेगा भगवान विष्णु की कृपा से। अगर कहीं कोई गड़बड़ है, परेशानी है, तो सीधे भगवान की शरण में जाइए, डायरेक्ट कनेक्शन बनाइए भगवान से और आपका स्वभाव अच्छा होगा। आप भगवान विष्णु की कृपा से, वो जगत के पालनहार हैं, सबकी चिंता है उन्हें, और जो उनके जितना करीब आता है उसकी भलाई भगवान उतना जल्दी करते हैं। तो इसलिए ये उपाय आप निरंतर करते रहिएगा। गरीबी दूर भी हो जाए, पैसा आने भी लगे तो भी इस उपाय को नहीं छोड़िएगा। बहुत सारे लोग कर रहे हैं, उनको फ़ायदा हो रहा है तो आपको भी अवश्य फ़ायदा होगा। और एक काम ज़रूर करें कि आप तो इस वीडियो का लाभ उठाएं ही उठाएं, और भी लोगों को शेयर करिए, उनके तक भी पहुंचाइए जो आपके करीबी लोग हैं, जिनका आप भला चाहते हैं, जो आपका भला चाहते हैं, ऐसे लोगों तक ज़रूर ये वीडियो पहुंचा दें ताकि उन्हें भी फ़ायदा हो। ये बड़ा पुण्य का काम है। ये आपके स्वभाव में पॉजिटिविटी को बढ़ाएगा। जब आप अच्छी बातें दूसरों को शेयर करेंगे ना, तो वो भी अच्छी बातें आपको शेयर करेंगे। ऐसे लोगों के बीच में प्रेम भाव बढ़ता है। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लीजिए, ताकि बहुत सारी जो महत्वपूर्ण बातें आती हैं astro Tak में वो आपसे छूट ना जाएं। Astro Tak निरंतर आपके जीवन में उन्नति के लिए मार्गदर्शन करता है, तो वो चीज़ें आपसे मिस ना हो जाएं, छूट ना हो, छूट ना जाएं, इसलिए सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ज़रूर दबा दीजिए।
ताकि महत्वपूर्ण जानकारी आपको मिलती रहे। तो अभी वक्त हो गया है विदा लेने का, वीडियो बहुत बड़ा हो जाएगा इसलिए यहीं समाप्त करते हैं और फिर बहुत जल्दी मिलेंगे, किसी और विषय पर बात करेंगे। बोलिए भगवान विष्णु की जय।
अगर आप मुझसे जुड़ करके अपनी समस्याओं का समाधान चाहते हैं और चाहते हैं कि आपकी समस्याओं को ज्योतिष के माध्यम से सुलझाया जाए, तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं, जुड़ सकते हैं astro tak पर।